दोस्तों इस वीडियो में हम लगाएंगे pant में chain. chain किस तरीके से लगाते हैं, बहुत इजी तरीका हम इसमें बताएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले इस चेन को हमको खोलना होगा, तो इसके लिए हमको सिर्फ ये वाला हिस्सा यहाँ पर एक कट लगाना है। ओके, अब हम क्या करेंगे, यहाँ से इसको ये हमने इस तरीके से खोल दिया, उसके बाद ये ओके, तो ये हमारा काम इतना हो गया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसको खोलेंगे। ये हमने खोल दिया, इसको भी हम खोल लेते हैं। ये लंगोट है, इसको हम चाहे तो हाथ से भी खोल सकते हैं। हाथ से खोलने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, तो इसीलिए इस तरीके से खींच के खोलते हैं। तो हमने नीचे लगाया, ओके, तो ये हमारा खुल गया चैन। तो ये देखिए ये इधर खुल गई। अब इधर की बच्ची है, इसको भी हम खींच के निकाल देते हैं। अब सिंपल सा आपको इसमें से धागे सारे बीन देने हैं, धागे जितने हैं सब बीन लेना है। अब हम यहाँ से देखिए हमने नाप ली, यहाँ तक ही हमको चाहिए ये चैन, और ये हमारा लाक यहाँ पर आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, लाक हम निकाल देंगे। पहले सबसे पहले इसको काट लेते हैं। यहाँ तक तो हमारी चैन नहीं आएगी, तो हमको पैर भर इससे बढ़ा के काट देना है। तो ये रहा, तो लाक हम निकाल देते हैं, कहीं सुई हमारी इस पर आके अटक ना जाए इसलिए। तो उसके बाद देखिए हमको क्या करना है, ऐसे करके हम इसके अंदर फिट कर देंगे चैन। तो ये फिट हो गई। उसके बाद हम इसको फिट करेंगे, ज़्यादा खोलना नहीं होता है, बस ऐसे ही आपको फिट कर देना है। ये देखिए हो गया काम। अब ऐसे करके अब हमको रखना है इसको, इसको खोलेंगे और इस पर लगा देंगे सबसे पहले सिलाई। तो ये हमने सिलाई लगा दी। अब जो है हम इधर साइड में लगाते हैं। अब देखिए हम इसको ऐसे रखेंगे और ये हमने चैन के बिल्कुल पास में नहीं लगाना है, चैन चलना चाहिए, चैन में कुंडे में दिक्कत ना हो चलने में, ठीक।
तो यहाँ पर हमने ऐसे एक तरफ हमारी चैन लग गई। उसके बाद हमको इसको मिलाना है। अब दोस्तों यहाँ पर जो है हम ऐसा करके रखेंगे, ये चीज़ हमको मिला लेना है ये, और उसके बाद ऐसा करके रखना है। तो दोस्तों ये चीज़ देख सकते हैं, ये हमारी तलपट रहेगी ऐसे करके। तो उसके बाद हम सिलाई लगा देते हैं। ये इसको पकड़ना है ऐसे और इधर देख लेना है हमका तलपट है या नहीं है, है, और उसके बाद लगा देना सिलाई। तो उसके बाद हम ऐसे करके रखेंगे और ये लगाते चले जाएंगे सिलाई। अब हमारा एक काम हो गया, अब सिर्फ हमारी ऊपर की एक सिलाई लगेगी और ये हमारी चेन लग गई। सबसे पहले इसको खोलना है, उसके बाद हमको इसको ऐसे करके करना है और ये हमारी चेन लग गई। तो सिंपल था हमको। दोस्तों अब हम इसको लगाते हैं सिलाई। तो जी जहाँ पर लगी थी सेम वहीं पर आपको लगाना है, इधर उधर हटाना नहीं है क्योंकि वहाँ पर निशान बने हुए हैं, तो इसलिए वहीं पर लगाना है जहाँ पर सिलाई लगी थी आपकी। तो ये आधी सिलाई लग गई। अब उसके बाद आपको क्या करना है, ये आपको हटा देना है इधर साइड में, और उसके बाद ये ऐसे करके, अब ये लाख है इसके नीचे से आना चाहिए आपकी चैन। वैसे भी नीचे से ही आए क्योंकि जहाँ पर से लगी है, जहाँ पर से आपकी ये आ रही फलाई सिलाई वहीं से ये लगेगी। तो इतनी सिलाई लगा दी। अब आपको बूट उठाना है और ये नीचे वाला हिस्सा है आपने इधर पलटा जो था इसको आपको सीधा कर देना है। उसके बाद ये लग गई। अब उसके बाद हम बैक करेंगे और यहाँ पर लगाएंगे टाँकी अपनी। ये टाँकी लग गई सिंपल सी। उसके बाद आपको ऐसा करना है और इसको चिरमा कर और इसको चिरमा करना है। ये लंगोट है, ये हमको रख देना है जैसे रखी थी इस तरीके से। और ये ऐसे करके दबाव है आपका, तो आपको ऐसे करके सीधा कर देना है और उसके बाद फिर ऐसे लपकी सिलाई से आपको ऊपर से ही लगा देना है और फिर डबल कर देंगे सिलाई। ये देखिए, देखिए मेन चीज़ चेन में क्या होती है, पुरानी पैंट की चेन लगाएं जब फलाई की सिलाई आपकी फलाई की सिलाई के ऊपर ही लगे, पहली चीज़ तो ये हो गई। दूसरी चीज़ ये चीज़ आपका छोटा बड़ा ना हो, और क्योंकि अगर ये चीज़ आपकी छोटी बड़ी हो गई तो आपको प्रॉब्लम होगी, जो लोग पहनेंगे वो उन देखेंगे इस यहाँ पर छोटा बड़ा आ रहा है तो दिक्कत होगी। तो इसलिए यहाँ पर ये देखना पर छोटा बड़ा ना हो। अब जैसा मैंने बताया था कि आपको पहले बराबर मिला के चैन जड़ना है, तो वैसे ही आप करेंगे, बिल्कुल ही फर्स्ट क्लास लगेगी। तो इस तरीके से आप लगा सकते हैं चैन। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।